हेलो फ्रेंड्स वेलकूम टू पैक लेक्ट्रिकल यूट्यूब चैनल आई होप आप सब ठीक होंगे तो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा एंकर के डीपी स्विच जो डबल पूल स्विच होगा साथ में एंकर के एंसीवी डीपी जो आज कर नहीं यूज घरों में किये जाते हैं और साथ ही यह आपको यह भी यूज किया थे लेकिन अब जो मैक्सिमुम टेक्नोजी के इसाब से यह वाला एंस डीपी यूज किया जा रहा है जो यह वाला यह थोड़ा साप पुराने टाइम में यूज किया थे लेकिन अब जैसे जैसे टekनिकल हम आगे बढ़ रहे हैं जो टेक्निक आरु है उसमें घरों में यह वाला डीपी में यूज कियाता है तो मैं दोनों के बार्व में आपको बताऊंगा तो समें बताता तो यह देखिए जो इसकी precaution है वो भी आप एक बार देख लिजिए धंक से Unbreakable top coverage है इसका withstand इसकी जो total safety दीखाई गई है and part of pressure it is an insurance against socks and never exposed use live contact advisable totally safety तो आइडियल फॉर्जी मेन एर कंडिशनर गीजर रेमोटर आप इस चीज़ के लिए जो हैवी मिशिनियों इस चीज़ के लिए इसे यूज करते हैं एवी जूटी कंपोनेंट है यह पॉटी कंटेक्ट है जो टीपी आइसोलेटर है यह बिलकुल आपको मैं बता दूँ इन्होंने इसमें silver alloy contact for the well tree operation है clear on off indication है complete range है low water loss है utilization of category AC w2a ampere easy mounting using two step ring rail clip clip दिया गया इसमें साथ माउंटी करने के लिए आपको पूरी आपको मैं यह बता दूँ यह कि विलकुल चालेशन पेर का है और मलब नई टेखनिक के साफ से काफी अच्छा है साथ में इसमें company आपको वनियर के वरंटी देती है अगर इसमें कोई जलता नहीं है ऐसे कोई problem हाती है तो इसमें आपको company टूवेर के वरंटी देती है तो मैं आप दोनों की unboxing करूँगा तो मैं बताओंगा कि आपको एक किस तरह के design है तो यह देखिए यह देखिए किस तरह से इसकी packing दी गई है और अब हम इसे खूल के देखें तो यह रहा आपका जो anchor का कि जिसे हम में स्विच भी बोलते हैं यहां अपनी भासा में जो लेंग फिस और anchor का है यह दिखिए यहां पर आपको बता दूं मलवी ओन लिखा हुआ इस पर तो ओन है और यह दिखिए ओफ है और यहां से आपकी यह दिखिए बिलकुल जो चिमनी मेटी है उसका प्रयों की है made in इंडिया है और यह दिखिए off on और यहां से आपकी input निकलेगी और यहां से इसकी output यहां से जाएगी अगर मेटर लगते तो यहां से इसके यह जो टार्मिनल दिये गए हैं तो यह तो आप घरों में जैसे पुराने घर होते थे पुराने टाइम में तो इसके काफी अभी भी यूज कर आता है मिशिन देगारा विभी इसका काम चला है और काफी use हो रहा है लेकिन साथ में ही यह जो मैं आपको इस डीपी की बात कर रहा था जो भी anchor का ही है तो यह देखिए यह anchor का डीपी यह पांग ये छे कमरे हैं तो उनका एक ये में स्विच बनते है तो उसमें लग लग सरकट दिये जाते थे और उसमें पहले भी ऐसा ही होता था और बिल्कुल Safetyable है आप से यहां से बंद कर सकते हैं और रामसे से यह ऑन ओफ कर सकते इंडिकेशन दीए गया है यह दीखिए लिपी यह ओफ हो गया और यह ओण हो गया तो वैसा ही इसमें है यह ओण है यह ओफ है तो इसमें थोड़ा सा ऐसा ही कि आप इसे repairable कर सकते हैं अगर थोड़ी सी problem है तो यह repairable हो जाता है था इंडिकेशन दीगे कि light है या नहीं तो आप यहां से देख सकते हैं लेकिन इसमें खुछ इस तरह कैसा नहीं है पर इसमें एक सबसे अच्छी बात यह है कि light short circuit होता है तो आपका यह DP खुद ही automatically cut हो जाता है यह आपका DP already बंद हो जाएगा फिर आपको इसे खुद उठाने तभी ओन होगा इसमें ऐसा नहीं है अगर आपको light बंद करनी है तो आपको fuse है तो फ्यूज चला जाएगा cut off हो जाएगा लेकिन आपका यह on होगा तो ऐसे off नहीं होगा इसे आपको manually on off करना पड़ेगा तो इसमें इस तरह का function है पर आज के टेक्नोजी के हिसाब से आप घरों में गर यूज करना चाहें तो आप यह anchor का मैं prefer करूँ हो कि आप इसे use किजिए काफी अच्छा है यह अच्छा है आप इसे normal machinery बगारा करें आप industry setup करते हैं और चोटे से जरूरत है मतलब आपको सस्ते में चाहिए normal घरों में यूज करने के लिए तो आप इसे use कर सकते हैं और मतलब दोनों में कोई फर्क नहीं है पर फर्क कंपेरिटी के साब से इसमें की जाए तो यह दोनों बिल्कुल अच्छा प्रोड़क्ट है यह एंकर का और दोनों के रेट के साब से में बात करूं तो दोनों के रेट प्राइज में काफी फर्क है तो यह देखिए जो इसका प्राइज है 161 जो यह वाला प्राइज है इसका तो इसका प्राइज आपको 161 और आपको होलसिल में यह साइद 120 इस तरह कपड़ जाए काफी महातर में उठाते हैं यह देखिए 32 अंपेर सर्फेस डीपी स्विच पाइलेट विद नियोन और बिल्कुल मर्प 161 और इसकी बात की जाए जो मैं आपको बता रहा था डीपी एमसीवी डीपी तो यह आपको मैं कहूंगा मैं तो इसे प्राइफर करूंगा मैं तो आपको इसे ही बोलूँगा कि आप अपना नया घर बना रहे हैं तो आप इसे ही प्राइफर किजिए और इसका MRP है 475 और यह 40 संपेर कहा और जो घरों में यूज करने के लिए चादल संपेर काफी अच्छा है और आप इसे होल से में लेते हैं तो आपको यह पढ़ेगा 350-375 की रीज में इस तरह का यह पढ़ जाएगा तो मैं इसे प्राइफर करूंगा दोनों के लिए और अगर आप इसे भी यूज करना चाहते हैं अपने घर में तब भी आप इस लगा तो मैंने दोनों के बार में आपको बताया अगर आप कौन सा यूज करना जाए यह आपकी पसंद है पर फिर भी आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी ताकि नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए कुछ और सीजे लाओं तो प्लीज वाच एन वीडियो लिए तो में प्लीज शेन पीडियो में प्लीज प्लीज चाही जवीडियो धाईि प्लीज वाच वीडियो धिया इन इन खर चाही वीडियो चुंद है